Welcome to advance Java. आज हम एडवांस जावा में एरे लिस्ट के एक प्रोग्राम को समझेंगे। हम अपनी कलेक्शन में टू टाइप से वैल्यूज़ को अपने डाटा को एंटर कर सकते हैं। फर्स्ट टाइप है हमारे पास, हम एरे की हेल्प से अपने कलेक्शन और क्लास में डाटा एंटर कर सकते हैं। सेकंड टाइप है इंटरेटर। इंटरेटर की हेल्प से भी हम अपनी कलेक्शन में डाटा और ऑब्जेक्ट्स को एंटर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे हमने एरे लिस्ट को यूज़ किया है डाटा एंटर के लिए। इसमें हमने यहाँ पर एक लिस्ट दी है जिसे हम ऑब्जेक्ट्स को एंटर करना चाहते हैं अपनी कलेक्शन क्लास में। उसके बाद आप देखेंगे हमने यहाँ पर इटरेटर मेथड को भी यूज़ किया है अपनी ऑब्जेक्ट्स को एंटर करने के लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि इटरेटर जो है उसे हम कलेक्शन क्लास में यूज़ करते हैं ताकि हम अपनी जो ऑब्जेक्ट्स हैं कलेक्शन को हम ट्रेवर्स कर सकें। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमारी एरे लिस्ट है उसमें हमने नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यूज दी हैं, लेकिन यहाँ पर जो इटरेटर फंक्शन हमने यूज किया है उसकी हेल्प से हम नेगेटिव वैल्यूज को रिमूव कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पर इस प्रोग्राम को समझते हैं। फर्स्ट हमने यहाँ पर जो हमारी क्लासेस हैं, हमारे फंक्शंस हैं, उन्हें हमने इंपोर्ट किया है by using the import java dot util dot asterisk function. Asterisk symbol को आप लास्ट वीडियोस में भी समझ चुके हैं। देन हमने यहाँ पर एक क्लास क्रिएट की है array list demo one name से। जैसा कि आपको पहले भी बताया है, आप जिस नेम से अपने प्रोग्राम को सेव करेंगे उसी नेम की आप यहाँ पर क्लास लेंगे। मीन्स डेमो, जो भी आपका यहाँ पर नेम है एरे लिस्ट demo वन, उसी नेम से ही आपकी जो फाइल है जावा में वो सेव होनी चाहिए with using extension dot Java. Then हमने यहाँ पर ब्रेसेस स्टार्ट किया और मेन फंक्शन स्टार्ट किया, public static void main string arguments. इसके बाद आप देखेंगे हमने एरे यूज करने के लिए एक वेरिएबल को डिक्लेयर किया है इंट जे। उसके बाद हमने एरे यूज की एरे लिस्ट। देन हमने एक वेरिएबल लिया ऑल, फंक्शन यूज किया न्यू एरे लिस्ट। इसे हमने यहाँ पर डिफॉल्ट वैल्यू सेट करने के लिए इस मेथड को यूज किया है, क्योंकि न्यू कीवर्ड हम तब यूज करते हैं जब हम एरे लिस्ट को डिफॉल्ट वैल्यू देना चाहते हैं, मीन्स जो भी उसमें पहले वैल्यू स्टोर है वो रिमूव हो जाए। Now we are using int x. यहाँ पर हमने एक एरे यूज की है जिसकी हमने टाइप दी है इंटीजर, आप देखेंगे यहाँ पर। देन हमने यहाँ पर एरे का नेम दिया है, उसके अंदर हमने यहाँ पर वैल्यूज पास की हैं ब्रेसेस के अंदर one minus one, two minus two. आप देखेंगे इस तरह से हमने यहाँ पर नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों टाइप्स की वैल्यूज को एंटर किया है।
देन हमने यहाँ पर फॉर लूप को यूज़ किया है ताकि हम इसकी हेल्प से अपनी एरे लिस्ट को प्रिंट करवा सकें। इसके बाद हमने ऑल ऐड फंक्शन को यूज़ किया है ताकि हम अपनी एरे में, अपनी कलेक्शन क्लास में जो ऑब्जेक्ट्स हैं, ये सारे object one minus one, two minus two इनको ऐड कर सकें। यहाँ पर आप देखेंगे हम ऑटो बॉक्सिंग को यूज़ कर रहे हैं। ऑटो बॉक्सिंग का मतलब क्या है कि हमारे पास कुछ प्रिमिटिव्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर एग्जाम्पल क्रिएट करते हैं इंटीजर प्रिमिटिव की। यहाँ पर आप देखेंगे हमने एरे के पहले इंटीजर यूज़ किया है। कुछ हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट पहले से डिफाइंड होते हैं, प्री डिफाइंड प्रिमिटिव्स होते हैं। जैसे हमारे पास यहाँ पर हम इंटीजर यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास इंटीजर टाइप की क्लास होती है। मीन्स जो भी हम यहाँ पर प्रिमिटिव यूज़ करते हैं उसी टाइप की क्लास जावा ने हमने पहले से ही क्रिएट करके दी हुई होती है, तो इसे हम यहाँ पर ऑटो बॉक्सिंग कहते हैं। जावा इन वैल्यूज को ऑटोमेटिकली एक्सप्लिट करता है और ऐड करता है हमारी एरे लिस्ट में। तो इस तरह से आप देखेंगे यहाँ से ऐड फंक्शन की हेल्प से हमारी एरे में ये सारी वैल्यूज एंटर हो जाएंगी। Now we are adding the values in array list. अब हम स्टोर तो कर चुके हैं वैल्यूज, लेकिन अब हम इसे प्रिंट भी करवाएंगे, तो इसलिए हमने यहाँ पर एक स्टेटमेंट यूज की है। आप देखेंगे system dot out dot print line A L, क्योंकि ए एल के अंदर हमारी सारी एरे की वैल्यू स्टोर है। जावा में हम इस स्टेटमेंट को यूज करते हैं। इसके स्टेटमेंट के एंड में हम सेमी कॉलन लगाएंगे। इसके बाद आप देखेंगे हमने यहाँ पर इटरेटर फंक्शन यूज किया है। देन हमने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है आई नेम से इटरेटर क्लास के लिए। इटरेटर हमें बेसिकली इटरेटर की टाइप की ही रिटर्न टाइप हमें रिटर्न करके देता है। मीन्स यहाँ पर जो भी हमारी वैल्यूज हैं उनमें से ये नेगेटिव वैल्यूज को रिमूव कर देगा। इसके लिए हम यहाँ पर फंक्शन यूज कर रहे हैं। देन हमने यहाँ पर ऑल डॉट इटरेटर फंक्शन को कॉल किया है। इसके बाद हमने यहाँ पर एक वाइल कंडीशन लगाई है, वाइल लूप लगाई है। वाइल के अंदर यहाँ पर हमने आई लिखा है, I is the iterator object. Then उसके बाद हमने हैज नेक्स्ट नेम का मेथड यूज किया है। हैज नेक्स्ट मेथड हम तब यूज करते हैं जब हम नेक्स्ट वाली वैल्यूज को डिस्प्ले करवाना चाहते हैं। इसके अंदर हमने यहाँ आप देखेंगे हमने एक z नेम का इंटीजर दिया है, मीन्स हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया है z नेम से। उसमें हमने फर्स्ट वैल्यू के नेक्स्ट वैल्यू को स्टोर किया है। यहाँ पर आप देखेंगे इंटीजर i डॉट नेक्स्ट, इस मेथड से हमारी जो वैल्यू है वो वन बाय वन इंक्रीमेंट होती जाएगी, मीन्स जो नेक्स्ट वैल्यू है वो हमारे पास डिस्प्ले होती जाएगी। इसके बाद आप देखेंगे।
हमने यहाँ पर इफ़ कंडीशन को यूज़ किया है। इफ़ कंडीशन में हमने लगाया है कि जो भी हमारी नेक्स्ट वैल्यू है, इंटीजर वैल्यू, यहाँ पर हम इंटीजर वैल्यू को यूज़ कर रहे हैं, अगर वो ज़ीरो से स्मॉल है, मीन्स अगर वो ज़ीरो से स्मॉल है, वो वैल्यू नेगेटिव में है, तो हमने एक फंक्शन कॉल करवाया है I. I is the iterator object, उसकी हेल्प से हमने यहाँ पर फंक्शन कॉल करवाया है रिमूव का। मीन्स जो भी हमारी नेगेटिव वैल्यू है, ज़ीरो से स्मॉल है, वो क्या हो जाए, वो रिमूव हो जाए, वो हमारे पास प्रिंट नहीं होंगी by using the iterator function, iterator method. Then इसके बाद हमने यहाँ पर इन ब्रेसेस को क्लोज किया है ताकि जो हमारी सभी फंक्शंस है वो कॉल हो जाएं। अब हम फाइनल वैल्यू इटरेटर के लिए भी प्रिंट करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम स्टेटमेंट यूज कर रहे हैं system dot out dot print line A L. Means अब इटरेटर फंक्शन कॉल होने के बाद हमारे पास इटरेटर के लिए वैल्यूज प्रिंट होंगी। इसके बाद हमने ब्रेसेस क्लोज किए, कंट्रोल एस से अपनी फाइल सेव की। अब हम इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं। पहले आप यहाँ पर कौन सी कमांड यूज करेंगे, यहाँ पर हम कमांड यूज करते हैं सी डी, चेंज डायरेक्टरी के लिए टू डॉट्स पुट करेंगे। अपनी डायरेक्टरी से बाहर आने के लिए टू टाइम्स हम सी डी यूज करते हैं, चेंज डायरेक्टरी कमांड। देन आप उस फोल्डर का नेम लिखेंगे चेंज डायरेक्टरी लिखने के बाद जिसमें आपकी फाइल सेव है। अब हम उस फोल्डर में एंटर कर चुके हैं। यहाँ पर हम पहले कंपाइलर लगाएंगे अपने प्रोग्राम को एरर फ्री करने के लिए। यहाँ पर जावा सी लिखने के बाद आप यहाँ पर अपने फाइल का नेम पुट करेंगे, array list demo one dot Java, enter press करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो प्रोग्राम है वो कंपाइल हो चुका है, वो एरर फ्री है। तो इसे इसकी आउटपुट देखने के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे जावा, देन अपने प्रोग्राम का नेम एरे लिस्ट, ये केस सेंसिटिव है, अपने जिस तरह से फाइल को सेव किया है वैसे ही आप अपनी फाइल का नेम लिखेंगे dot array list demo one, enter press करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पास आपकी आउटपुट आ रही है। फर्स्ट लाइन में आपके पास वो सारे नंबर्स विजिबल हो रहे हैं जो आपने एरे लिस्ट में प्रिंट करवाए हैं, one, minus one, two, minus two, three, minus three, क्योंकि फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी कौन सी वैल्यू कॉल होगी एरे के लिए। देन सेकंड लाइन में आप देखेंगे हमारे पास ओनली पॉजिटिव इंटीजर ही प्रिंट हो रहे हैं, वन, टू, थ्री एंड फोर। तो इस तरह से आप देखेंगे कि हमने कैसे एरे लिस्ट को यूज किया और इटरेटर की हेल्प से हमने कैसे नेगेटिव वैल्यूज को रिमूव कर दिया। एरे लिस्ट में हमारे पास ये कोई भी फंक्शंस नहीं है जिनकी हेल्प से हम कोई भी इंटीजर अपनी कोई भी नेगेटिव वैल्यू को रिमूव कर सके, लेकिन एरे लेकिन इटरेटर की हेल्प से हम अपनी वैल्यूज को, इंटीजर वैल्यू को या फिर नेगेटिव वैल्यू को रिमूव कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हमने एरे लिस्ट को यूज करना सीखा।
और इटरेटर को भी यूज़ करना सीखा। Thank you.